Hello everyone, civil knowledge point में आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं इस थ्री मॉडल को डिस्कस करने वाला हूं, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। आज का वीडियो काफ़ी स्पेशल होने वाला है क्योंकि यह देख सकते हैं एक छोटा सा स्कूल का डिज़ाइन किया हूं, जिसका प्लॉट साइज़ की बात करें तो 1250 स्क्वायर फीट में डिज़ाइन किया गया है। दोस्तों यह थ्री मॉडल भी एक हमारे सब्सक्राइबर ने रिक्वेस्ट किया था, उनके रिक्वायरमेंट के हिसाब से इस थ्री मॉडल को डिज़ाइन किया हूँ, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो आज मैं इस थ्री मॉडल को पूरे डिटेल्स में डिस्कस करने वाला हूँ, सो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले एक बात बता देना चाहता हूँ, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाला हर नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए दोस्तों आज मैं इस थ्री मॉडल को डिस्कस करता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों इस स्कूल डिज़ाइन का एक फ्रंट एलिवेशन हो जाता है क्योंकि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दिया गया। ये फ्रंट में आपको एक छोटा सा पोर्च देखने को मिल जाता है। ये देख सकते हैं यहाँ पे एक छोटा सा पोर्च है, इस पोर्च के अंदर ही देख सकते हैं थ्री स्टेप में आपको सीढ़ी का डिज़ाइन किया गया है। सीढ़ी से ही अंदर आपको एंट्रेंस मिल जाता है। देख सकते हैं दोस्तों सभी रूम में यहाँ पे एक एक विंडोज़ का डिज़ाइन किया गया, साथ साथ यहाँ पे देख सकते हैं ये ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर के लिए ये डिज़ाइन किया गया है। दोस्तों यह थ्री मॉडल भी एक हमारे सब्सक्राइबर ने रिक्वेस्ट किया था, उनके रिक्वायरमेंट के हिसाब से इस थ्री मॉडल को डिज़ाइन किया हूँ। तो चलिए दोस्तों इसके डिटेल्स में समझते हैं। देख सकते हैं दोस्तों ये आपका ग्राउंड फ्लोर का डिज़ाइन हो जाता है, काफ़ी बेहतरीन तरीके से डिज़ाइन किया गया जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। दोस्तों इस थ्री स्टेप से जैसे ही ऊपर की तरफ जाएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे सबसे पहले आपका एंट्री एक हॉल में हो जाता है, जिसका साइज़ की बात करें तो 27 feet into nine feet eight inch में रहने वाला है। देख सकते हैं यहाँ पे एक बड़ा सा हॉल मिल जाता है, इसी हॉल से सटा हुआ है यहाँ पे देख सकते हैं एक विंडोज़ का डी एक डोर देखने को मिल जाता है। इस डोर से आप अंदर प्रिंसिपल ऑफिस के अंदर जा सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे एक प्रिंसिपल ऑफिस का डिज़ाइन किया गया है, जिसका साइज़ की बात करें तो ten feet into nine feet eight inch में एक छोटा सा प्रिंसिपल ऑफिस होने वाला है। इस प्रिंसिपल ऑफिस के जस्ट फ्रंट में देख सकते हैं एक और स्टाफ रूम का डिज़ाइन किया हूँ। इस स्टाफ रूम की रूम साइज़ की बात करें तो इसका भी ten feet into nine feet eight inch में रहने वाला है। दोस्तों इसके जस्ट आगे बढ़ेंगे तो देख सकते हैं एक क्लासरूम देखने को मिल जाता है, जिसका साइज़ की बात करें तो twenty feet into fourteen feet में डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। ये बड़ा सा क्लासरूम देखने को मिल जाता है। एक और डोर मिल जाता है। इस डोर से जैसे ही अंदर की तरफ जाएंगे तो यहाँ भी एक और क्लासरूम देखने को मिल जाता है, जिसका साइज़ की बात करें तो fourteen feet by twenty feet में रहने वाला है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं सभी जगह यहाँ पे कॉलम का डिज़ाइन किया गया। देख सकते हैं यहाँ पे किस कलर का ग्रे कलर पे यहाँ पे मैंने कॉलम का डिज़ाइन किया हूँ। दोस्तों इसका कलर कॉम्बिनेशन देख सकते हैं, बाहर से तो आपको येलो कलर पे भी देखने को मिल जाता है और साथ साथ देख सकते हैं अंदर की तरफ वाइट कलर पे रखा हूँ। और उसके साथ साथ यहाँ पे देख सकते हैं एक और यहाँ पे स्टेयर केस का डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। इसका मेन एंट्री डोर यहाँ से देख सकते हैं इस स्टेयर के इसमें पीछे की तरफ वेंटिलेशन का दिया डिज़ाइन किया गया और साथ साथ स्टेयर के जस्ट नीचे यहाँ पे एक टॉयलेट रूम का डिज़ाइन भी किया हूँ। ये तो हुआ ग्राउंड फ्लोर का डिज़ाइन। अब बात कर लेते हैं फर्स्ट फ्लोर में। दोस्तों इस सीढ़ी से जैसे ही ऊपर की तरफ जाएंगे तो सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट फ्लोर में आपका एंट्री हो जाता है। आपका एंट्री यहाँ पे भी हो जाता है, सेम डायमेंशन के साथ यहाँ भी देख सकते हैं दो रूम ऊपर की तरफ भी मिल जाता है और साथ साथ एक प्रिंसिपल ऑफिस का डिज़ाइन किया गया। आप एज ए रिक्वायरमेंट आप कुछ भी यूज कर सकते हैं। यहाँ भी देख सकते हैं स्टाफ रूम का डिज़ाइन किया गया, एज ए रिक्वायरमेंट आप यूज कर सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों ये तो इस स्कूल में चार क्लासरूम है। आप चाहें तो सेकेंड फ्लोर भी डिज़ाइन कर सकते हैं, वहाँ भी क्लासरूम डिज़ाइन कर सकते हैं। दोस्तों ऊपर की सभी डायमेंशन नीचे की जैसा ही डिज़ाइन किया गया है और यहाँ पे देख सकते हैं आपको सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिंग का डिज़ाइन किया गया जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक हो जाता है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाला हर नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट फ्लोर में भी आपको एक छोटा सा पोर्च देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी इस थ्री मॉडल को अट्रैक्टिव लुक देता है। दोस्तों अब आगे की तरफ बात कर लेते हैं। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ भी उस सीढ़ी से जैसे ऊपर की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे एक स्टेयर केस देख सकते हैं, यहाँ से एग्जिस्ट मिल जाता है आपको टेरेस पे। एक बड़ा सा 1200 टी स्क्वायर फीट का एक बड़ा सा टेरेस मिल जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे टेरेस पे एक सीढ़ी रूम का डिज़ाइन किया हूँ और इस टेरेस पे देख सकते हैं पीछे की तरफ इस कुछ इस तरह से डिज़ाइन मैंने किया हूँ, देख सकते हैं। दोस्तों टेरेस पे देख सकते हैं यहाँ पे सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से चारों साइड से रेलिंग का डिज़ाइन देखने को मिल जाता है जो कि स्टील रेलिंग होने वाला है। साथ साथ ब्रिक वर्क का काम किया गया है। यहाँ पे एक और यहाँ पे देख सकते हैं बोर्ड का डिज़ाइन किया हूँ जिसपे स्कूल का नाम लिख सकते हैं। तो ये हुआ आज का वीडियो, फिर मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो।